हे गाइस, तो जैसा कि लास्ट पार्ट में हमने देखा था, खुद के कल्टीवेशन को स्टेबल करने के बाद जब तांग मी गोंजी से मिलने जाता है, फिर इसे व्हाइट टाइगर एम्परर से पता चलता है ह्यूमन सेटलमेंट पे अटैक हुआ था और इसमें काफी सारे लोग मारे गए। और तांग वापस आता है चेक करने के लिए एकेडमी में कि इसके फ्रेंड्स और टीचर सही सलामत तो है ना। अब आगे इधर तांग सांग गोल्डन वैली काफी फास्ट आ जाता है। यहाँ पे आने के बाद ये होंगी से मिलता है और दूसरे से होंगी तांग सांग को उस दिन क्या हुआ था ये बताती है। जबकि इनके पास में न्यूज था कि अटैक होने वाला है, फिर ये समय रहते हुए काफी ह्यूमंस को निकाल सके थे, मगर अंत में फिर भी काफी लोग मारे गए हैं। ये टोटल 4000 के करीब में लोगों को सेव कर सके हैं। तांग सांग ने इस प्लेन के मास्टर को प्रॉमिस किया है कि ये बैलेंस को डिस्ट्रॉय नहीं करेगा, लेकिन ये कुछ नहीं करेगा ऐसा भी नहीं है। तांग सांग ह्यूमंस को ओशन में शिफ्ट कर ये काम तो अच्छा किया था और साथ ही अब ये ह्यूमंस को कुछ कल्टीवेशन मेथड को भी सिखाने का सोचता है जिससे ये फ्यूचर में स्ट्रॉन्ग भी बन सके, मगर ये प्रोसेस काफी लंबा है। तांग सांग जानता है कि ह्यूमन सेटलमेंट में ह्यूमन सही से डेवलप कर रहे थे, वहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन स्कूल भी बना चुका था, वहाँ पे फर्स्ट टाइम ह्यूमंस का अपना दुकानें हुआ करता था, इनका अपना मार्केट हुआ करता था जो ये खुद ही बनाए थे। ये दिन में हार्ड वर्क किया करते थे और अपनी मेहनत का खाते थे, मगर ये सब बर्बाद हो गया उस फॉक्स डीमन के कारण से। होंगी कहती है ऑर्गेनाइजेशन अभी ठीक है, ये अभी फिलहाल कैरी सिटी के अंदर में ऑपरेट कर रहे हैं। पीकॉक रेस भी ह्यूमंस को बाहर जाने से मना कर दिए हैं माहौल को देखकर। इतने सारे ह्यूमंस को किल करके हेवनली फॉक्स डीमन एम्परर जो कि टिहानू एम्परर भी है, इसने तांग सांग को चैलेंज कर दिया है। अब तांग सांग को चैलेंज करने का क्या नतीजा होता है ये तो हम सब भी जानते हैं। अब आगे ये देखना है कि टिहानू एम्परर का क्या होगा। तांग सांग अब यहाँ से निकलता है और निकलकर ये एकेडमी की ओर जाता है। ये पहले एकेडमी टाउन में आ जाता है। यहाँ पे आने के बाद ये काफी सारे ह्यूमंस को देखता है। इन्हें देखकर ये थोड़ा रिलीफ फील करता है कि ये अभी भी सही सलामत है। तांग सांग यहाँ से आगे जाता है और आगे जाते हुए ये अपने ऑरा को रिलीज करता है और ये अपने फ्रेंड्स को सेंस करने का ट्राई करता है, अपने फ्रेंड्स के ऑरा को फील करने का ट्राई करता है। ये देखना चाहता है कि क्या वो सभी सही सलामत है भी या नहीं। एकेडमी टाउन के एंड पे तांग सांग आगे मेयर को देखता है जो कि दो लोगों के साथ और वुडन हाउस कैसे बनाया जाए इस पे डिस्कशन कर रहे हैं। तांग सांग इनके पास में आता है और इन्हें टीचर कहकर कहता है। जब ये पीछे मुड़ते हैं फिर ये देखते हैं कि ये तो तांग सांग है जो कि वापस आ चुका है। तांग सांग को देखकर ये इसके गले लग जाते हैं। तांग सांग को देखने के बाद ये तांग सांग को लेकर एक रूम की ओर में चले जाते हैं। अपने काम को ये फिलहाल छोड़ देते हैं। तांग सांग भी इस वर्ल्ड में जब से आया है ये मी गोंजी के बारे में ही सोचा करता है, मगर मी गोंजी के अलावा ये मेयर से भी काफी कनेक्टेड हो चुका है और इन्हें टीचर भी मानता है। मेयर तांग सांग को चेक करते हैं रूम में आने के बाद और कहते हैं तुम तो गॉड लेवल पे जा चुके हो, अच्छा है, ये काफी अच्छा न्यूज है। तुम और मी गोंजी दोनों ही एक साथ में गायब हो गए थे। मी गोंजी का तो बाद में न्यूज मिला, उसका ट्रायल सक्सेसफुल रहा है, मगर तुम्हारा कोई भी न्यूज नहीं मिल रहा था, हमें लगा कि तुम्हें कुछ हो गया है। तांग सांग ने कहता है टीचर मैं समय पे नहीं आ सका, I am sorry. Mayor भी ये सुनकर थोड़ा सैड फील करते हैं, जो भी हुआ है उसे याद करके। मेयर कहते हैं चिंता मत, ऑर्गेनाइजेशन को पता था कि एम्परर आने वाले हैं, लेकिन अगर हम सभी को निकाल देते फिर जब एम्परर आते और देखते कि ह्यूमन सेटलमेंट खाली है फिर और भी काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो सकता था। हम ओशियन में ह्यूमन बेस के बारे में किसी को भी पता चलने दे नहीं सकते हैं। ये सुनकर तांग सांग भी समझ जाता है इन्होंने क्या किया है, सैक्रिफाइस। मेयर कहते हैं लेकिन जो भी रुके थे वो सभी वीक और ओल्ड और काफी तो अपाहिज भी थे, तुम्हें साइड फील करने का जरूरत नहीं है, ये खुद से ही रुके थे, अपने आप को सेक्रीफाइस करिए दूसरे को सेव किए हैं। मेयर tang san को कहते हैं मैं अभी भी नहीं सोच रहा था कि हम ह्यूमंस कभी भी मॉन्स्टर से फाइट भी कर सकेंगे, मगर जब से मैं तुमसे मिला हूँ काफी थिंग्स चेंज हुआ है। तुम्हें और तुम्हारे फ्रेंड्स को स्ट्रॉन्ग बनता हुआ देखकर एक उम्मीद भी जगा है। मेयर कहते हैं tang san सैड फील मत करो, तुमने अब तक काफी थिंग्स मैनकाइंड के लिए किया भी है, कोई भी ये नहीं कह सकता है, आगे भी हमें तुम्हारा जरूरत पड़ेगा। tang san कहता है टीचर don't worry, मैं ह्यूमंस को काफी स्ट्रॉन्ग बनाऊंगा, आने वाले फ्यूचर में ये काफी स्ट्रॉन्ग बन सकेंगे और एंसेस्टर कोड को भी इसका कीमत चुकाना होगा, जबकि इन्होंने हमारा ब्लड को बहाया है, फिर इसका कीमत भी उन्हें अपने ब्लड से ही देना हो जो उन्होंने किया है। tang san कहता है कैरी सिटी हम ह्यूमंस को लेकर सॉफ्ट है मी गोंजी के कारण से, मगर जब से ये फॉक्स डीमन एम्परर ये कांड किया है दूसरे मॉन्स्टर रेस और पीकॉक रेस भी हेल्प करने से पीछे हट जा रहे हैं। मैं पहले गॉड लेवल पे नहीं था, कारण से भी काफी प्रॉब्लम होता था और मैं काफी थिंग्स को भी कर नहीं सकता था, मगर अब नहीं, मैं काफी थिंग्स को अब कर सकता हूँ, अब थिंग्स इजी होगा। मेयर कहते हैं फिर तुम ह्यूमंस को शुआनटियन गोंग सिखाना चाहते हो? tang san कहता है मैंने ट्राई किया था, मगर ये दूसरे ऑर्डिनरी ह्यूमन पे वैसा काम नहीं करता जैसा कि मेरे ऊपर करता है, शायद मेरे डिवाइन पावर के कारण। tang san कहता है अभी इस वर्ल्ड में ह्यूमंस डीमन गॉड ट्रांसफॉर्मेशन को ही कल्टीवेट करते हैं, लेकिन इसके अलावा भी दो और मेथड है कल्टीवेट करने के लिए जो कि ह्यूमंस कल्टीवेट भी कर सकते हैं और इसमें ब्लड लाइन की भी जरूरत नहीं है। tang san कहता है मैं कुछ लोगों के साथ में इसे ट्राई करना चाहता हूँ, अगर ये सक्सेसफुल होता है फिर ओशियन में जाकर लार्ज ग्रुप को टीच कर सकता। tang san कहता है इस वर्ल्ड में काफी एलिमेंट है, ये मॉन्स्टर और स्पिरिट अपने ब्लड लाइन के पावर पे डिपेंड होकर एलिमेंट के पावर को यूज कर पाते हैं। शुआनटियन गोंग कल्टीवेट नहीं किया जा सकता है ऑर्डिनरी ह्यूमन से, मगर पर्पल डीमन आई ये नॉर्मल लोग कल्टीवेट कर सकते हैं। इससे एक पर्सन का स्पिरिचुअल पावर भी इंक्रीज करेगा और कुछ टैलेंटेड लोग एलिमेंट के पावर को भी कंट्रोल कर सकेंगे आगे चलकर। मेयर कहते हैं ठीक, अगर तुम कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहते हो फिर तुम्हें आइसलैंड पे जाना चाहिए, वहाँ पे कोई भी न्यूज लीक नहीं होगा तो वो जगह सेफ रहेगा। tang san भी इस बात पे सर हिलाता है। tang san को भी पता है कि अभी ह्यूमन मॉन्स्टर और स्पिरिट से फाइट भी नहीं कर सकेंगे, क्योंकि मॉन्स्टर और स्पिरिट इनमें टोटल अभी 15 एम्परर लेवल के बंदे हैं, डीमन किंग और ग्रेट डीमन किंग लेवल के काफी सारे, इतना की काउंट भी नहीं किया जा सकता है। इस तरह के फोर्स से फाइट भी करना अभी पॉसिबल नहीं है। मेयर tang san को कहते हैं तुम्हें ओशियन में जाना चाहिए, वहां पे अगर तुम नहीं जाते हो लॉन्ग टाइम तक फिर काफी रूमर्स भी फैल सकता है कि तुम मारे जा चुके हो और सी क्लैन फिर ह्यूमंस को वहां पे प्रोटेक्ट नहीं करेंगे। ये सुनकर tang san भी सर हिलाता है और कहता है ठीक है मैं जाता हूँ। मेयर कहते हैं रुको जरा, तुम्हें वैसे चिल्ड्रन को चूज करना चाहिए टीच करने के लिए जो कि प्योर ह्यूमन है और तुम्हारे सभी फ्रेंड्स भी वो टीचर बन चुके हैं वहाँ पे आइलैंड पे। मेयर कहते हैं मैं तुम्हारे साथ में चलता हूँ, थोड़ा वेट करो। और ये कहने के बाद मेयर चले जाते हैं और एक घंटे के बाद अपने काम को दूसरे को देने के बाद मेयर आते हैं और tang san टेलीपोर्टेशन का यूज कर तुरंत ही आइलैंड पे चला जाता है। यहाँ पे आने के बाद tang san देखता है कि ह्यूमंस यहाँ पे काफी अच्छे से सेटल हो चुके हैं, पहले से काफी बिल्डिंग्स भी यहाँ पे बन रहा है, हाउसेस भी बन रहे हैं। tang san देखता है कि वो भी यहाँ पर कुछ लोगों को टीच भी कर रहा है। मेयर कहते हैं जबकि ह्यूमन सेटलमेंट डिस्ट्रॉय हो चुका है, फिर हम यहाँ पे सप्लाई भी सेंड नहीं कर सकते हैं, लेकिन सी क्लैन काफी हेल्प किए हैं, सी फूड को टाइम टू टाइम ये लेकर डिलीवर कर देते हैं। tang san कहता है ठीक है, मैं मी गोंजी के आने के बाद एक सीक्रेट पॉट को भी बिल्ड कर दूं कैरी सिटी के दूर में, ताकि सप्लाईज भी आ सके। tang san और मेयर दोनों ही अभी समुद्र के किनारे में खड़े हैं और tang san अपने सी गॉड पावर को रिलीज करता है ओशियन में। इस पावर को फील कर मेयर भी कहते हैं क्या ये सच में गॉड लेवल पे ही है, क्योंकि इस तरह के पावर को तो मेयर टिहानु एम्परर और व्हाइट टाइगर एम्परर से फील किए थे जब ये आए थे ह्यूमन सेटलमेंट को डिस्ट्रॉय करने के लिए। इधर तांगसंग का डिवाइन पावर ओशियन में काफी दूर तक फैल जाता है और इस डिवाइन पावर को फील कर सारे सी क्रिएचर भी बाहर निकल कर आते हैं तांगसंग को देखने के लिए। इस टाइम पे पावर ऑफ फेथ तांगसंग की ओर काफी फास्ट गैदर होता है और इसके बॉडी में भी एब्जॉर्ब होता है। साथ ही इसका ब्लू सिल्वर एम्परर भी शाइन करता है और इसके अंदर की ओर से एनर्जी भी रोटेट करना स्टार्ट करता है, जो कि इन एनर्जीज को एब्जॉर्ब भी कर रहा है। तांगसंग का पूरा ही बॉडी इस टाइम पे गोल्डन कलर में शाइन करता है। इस ऑरा को फील कर वालरस क्लैन के एल्डर भी सामने आते हैं और ये तांगसंग को देख कर कहते हैं ये गॉड लेवल पे चला जा चुका है। हालांकि ये सभी गॉड लेवल पे कब से हैं, मगर फिर भी ये फील करते हैं कि तांगसंग इन सबसे काफी पावरफुल है। तांगसंग इधर अनाउंस कर देता है आज से और अभी से पूरा ही ओशियन मेरा एरिया है और मैं इस एरिया को प्रोटेक्ट करूंगा। जैसे ही ये ऐसा कहता है इसका गोल्डन ट्राइडेंट निकल कर सामने आता है। तांगसंग अपने से सेम लेवल के बंदे से डिफरेंट इसलिए भी है क्योंकि जब ये इस वर्ल्ड में आया था उस टाइम पे ही इसके पास में इसका डिवाइन पावर था और जबकि ये गॉड लेवल पे जा चुका है फिर इसका सी गॉड का डिवाइन पावर पहले से काफी हो चुका है। इस कारण से भी ये प्लेनेट तांगसंग को हमेशा ही रिजेक्ट करता आया है क्योंकि ये इस प्लेनेट पे दूसरे से काफी स्ट्रॉन्ग भी है। हालांकि अब ये केस नहीं है, इसे प्लेनेट रिजेक्ट नहीं करता। तांगसंग इस टाइम पे पूरे ही ओशियन में अपने सी गॉड के ऑर्डर को सेंड कर चुका है। जो भी ओशियन में क्लाइंट होंगे ये सभी फील कर चुके होंगे सी गॉड के पावर को और साथ ही इसके ऑर्डर को भी मना नहीं कर सकेंगे। इस टाइम पे काफी सारे सी क्लैन के बंदे निकल कर सामने आ रहे हैं और साथ ही तांगसंग के पावर के कारण से लक एनर्जी भी ओशियन में फैल रहा है। थंडर ट्रिबुलेशन के टाइम पे टोटल 9 लाख सीड को तांगसंग ने कंज्यूम किया था और प्लेन मास्टर को भी ये फीड किया था, जिससे लक भी इस वर्ल्ड में स्प्रेड कर गया था। हालांकि अभी भी हाफ लक एंसेस्टर कोर्ट में ही कंडेंस है। इधर मेयर भी तांगसंग को देख रहे हैं और सोचते हैं ट्रू गॉड तांगसंग के जैसा ही होता हो। तांगसंग मेयर को कहता है टीचर don't worry, पूरा ही ओशियन मेरा नाम को जान जाएगा और मुझे वर्शिप करेगा। तांगसंग अब मेयर को कहता है ठीक है, आप यहाँ पर रुक कर कुछ यंग टैलेंटेड लोगों को चूज करें, मैं एंसेस्टर कोर्ट से जब वापस आता हूँ फिर मैं इनका ट्रेनिंग भी स्टार्ट कर दूंगा। मेयर तांगसंग को देख कर तुम मुझे टीचर कहते हो मगर फिर भी मैं तुम्हें अब तक कुछ भी सिखा नहीं सका हूँ। तांगसंग कहता है एक टीचर एक फादर की तरह होता है, आप हमेशा ही मेरे टीचर रहोगे। तांगसंग ने गुड बाय बोलकर यहाँ से चला जाता है। तांगसंग को पता है कि अगर इसे 12th tier पे जाना है फिर इसे कंटिन्यू पावर ऑफ फेथ को एब्जॉर्ब करते रहना होगा, तभी जाकर इसका डिवाइन पावर भी इंक्रीज करेगा। इस बार तांगसंग ओशियन में काफी ज्यादा पावर ऑफ एब्जॉर्ब किया है। जब तांगसंग 11 टीयर पे चला जाएगा फिर इसके अकॉर्डिंग ये वीकर एम्पायर को भी चैलेंज कर सकेगा और उनसे फाइट जीत भी सकेगा। तांगसंग सोचता है क्या मैं इस वर्ल्ड में सिर्फ मी गोंजी को ही लेने के लिए आया हूँ, वैसे ये जन्म इस वर्ल्ड में इस काम से ही लिया था। ये सोचता है अगर मेरा सिर्फ यही गोल रहेगा फिर ये मी गोंजी के साथ में अगर 10 साल के लिए ओशियन में रह प्रैक्टिस करता है फिर ये उतना पावरफुल बन जाएगा कि ये अपने गॉड रेल में जा सके मी गोंजी के साथ। लेकिन ये इस प्लेनेट को इस हाल में तो छोड़कर नहीं जा सकता है, यहाँ का कंडीशन और सिचुएशन को भी इसे सही करना होगा, तभी ये अपने गॉड रेल में भी जा सकेगा खुशी खुशी। तांगसंग व्हाइट टाइगर होटल में आ चुका है। यहाँ पे आने के बाद ये व्हाइट टाइगर एम्पायर से है। ये कहते हैं इतना जल्दी तुम आ गए। तांगसंग कहता है मैं टियानु एम्पायर के होते हुए मी गोंजी को कैसे यहाँ पे छोड़ सकता हूँ। इस पे व्हाइट टाइगर एम्पायर कहते हैं तुम्हें मुझ पे विश्वास नहीं है। तांगसंग कहता है ऐसा नहीं है, टियानु एम्पायर ये फेथ को कंट्रोल कर सकता है और ये बंदा कब क्या कर दे कोई भी नहीं जानता है। व्हाइट टाइगर एम्पायर तांगसंग को लेकर अब अपने पैलेस में आ जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद ये कहते हैं मैंने काफी सोचा इस बारे, मगर अभी भी मुझे कुछ जानना है। तुम क्यों कहते हो इतना कॉन्फिडेंट होकर के तुम हमें गॉड रेल्म में लेकर जा सकते हो? तांगसंग कहता है मैंने एक इनहेरिटेंस को लिया है जो कि इस वर्ल्ड से नहीं है, वो गॉड रेल्म में रहते हैं, वो गॉड किंग है। इस पावर के साथ में सुपर ब्लड लाइन को भी कल्टीवेट किया जा सकता है और एक एम्परर के पावर से भी ऊपर जाया जा सकता है। लेकिन प्रॉब्लम ये था कि इस कारण से हेवनली ट्रिबुलेशन का मुझे सामना करना पड़ता, लेकिन अब ये केस नहीं रहा, जबकि ये खत्म हो चुका है। फिर क्रिस्टल डीमन एम्परर भी इसमें मेरा साथ दे रही। तांगसंग इन्हें थोड़ा सच और थोड़ा झूठ मिलाकर एक स्टोरी सुना देता है। अपने रीइंकार्नेशन का स्टोरी तो ये सुना नहीं सकता है। व्हाइट टाइगर एम्परर कहता है तुम काफी मिस्टीरियस हो, मगर जबकि तुम्हारा साथ क्रिस्टल डीमन एम्परर दे रही है फिर मैं भी ट्रस्ट करता हूँ तुम पे। अब ये पूछते हैं तुम अपने साथ में कितने लोगों को लेकर जा सकते हो? तांगसंग कहता है ज्यादा को नहीं, मगर कुछ को लेकर मैं जा सकता। तांगसंग कहता है मैं इस प्लेन के मास्टर के साथ में एक एग्रीमेंट पे आया हूँ कि जब मैं एम्परर लेवल पर चला जाऊंगा फिर मुझे इस प्लेन को छोड़कर जाना होगा और उस टाइम पे मैं इस प्लेन को एक गॉड लेवल पे भी इवॉल्व करने का ट्राई करूँ। ये प्लेन अपने से ज्यादा पावरफुल पर्सन को यहाँ पे कल्टीवेट करने तो नहीं दे सकता है, इस कारण से भी मुझे फ्यूचर में जाना ही होगा। व्हाइट टाइगर एम्परर कहते हैं क्या हो अगर मैं ये सब एंसेस्ट्रल कोड को बता दूं? तांगसंग कहता है आपको ये नहीं करना चाहिए, मैं इस वर्ल्ड में मी गोंजी को प्रोटेक्ट करने का कसम खा चुका हूँ, अगर इससे कुछ होता है फिर कुछ भी नहीं बचेगा और वैसे भी आपका कोई भी डिसेंडेंट नहीं है सिवाय श्रू क्वीन और मी गोंजी के। मैं आपको और आपके फैमिली को लेकर अपने साथ में चलूंगा दूसरे वर्ल्ड में, वहां पे आप इमॉर्टल लाइफ को एंजॉय भी कर सकते हो, चूज कर लो क्या चाहिए आप। व्हाइट टाइगर एम्परर कहते हैं ठीक है तुम सही हो, मैं भी इस टिहानु एम्परर को लेकर काफी चिंता करता हूँ, वो ह्यूमन को लेकर काफी हेट करता है, इस बात को मैं जानता हूँ। वैसे क्रिस्टल डीमन एम्परर का अभी सिचुएशन क्या है तुम्हारे साथ? तांगसंग ने कहता है वो आपसे ज्यादा ट्रस्ट करती है मुझ पे, जब मैं ट्रिबुलेशन को पार कर रहा था उस टाइम पे ही वो मेरी बॉडी से अलग हो गई थी, मगर फिर भी वो चूज मेरे साथ में रहने का। अभी हमारे बीच एक कंपेनियन का रिलेशनशिप चलता है। व्हाइट टाइगर डीमन एम्परर कहते हैं ठीक है तुम सही हो। व्हाइट टाइगर एम्परर कहते हैं फिर अगर मेरा लाइफ खत्म होता है फिर क्या मैं भी सेम थिंग कर सकता हूँ, तुम्हारे बॉडी में मैं रह सकता हूँ? तांगसंग कहता है एक तरह से, मगर अभी आप काफी लंबा समय जीने वाले हो, कम से कम तो 100 साल तो आप जियो। तांगसंग ने कहता है जब भी मेरा कल्टीवेशन इंक्रीज करता है मेरे पास एक एक्स्ट्रा स्लॉट खाली हो जाता है न्यू ब्लड लाइन को गेन करने का, मैं आपके लिए एक स्लॉट को खाली रखूंगा, तो आपको चिंता करने का जरूरत नहीं। ये सुनकर ये भी कहते हैं ठीक है फिर तुम्हारे साथ कॉपरेट करने में मेरा भी काफी प्रॉफिट। तांगसंग अभी इन्हें कहता है कि आप मुझे एक यंग ह्यूमन का डेड बॉडी को लेकर दोगे, मुझे एक काम है। ये पूछते हैं क्या करोगे, क्या करोगे डेड बॉडी? इस पर तांगसंग कहता है मैं आपको प्रूफ करता हूँ, मैं अपने पावर से इस डेड बॉडी के साथ Peacock demon king को रिवाइव करने वाला हूँ। ये सुनकर ये कहते तो इसके लिए एक ह्यूमन बॉडी ही चाहिए होता है। इस पर तांगसंग कहता है नहीं जरूरी नहीं है, मगर ह्यूमन बॉडी के साथ चांसेस काफी इंक्रीज कर जाता है और एक डेड बॉडी में स्पिरिचुअल पावर को डालना आसान होता है, रिजेक्शन का ज्यादा चांस भी नहीं होता। व्हाइट टाइगर एम्परर कहता है मैं भी इस प्रोसेस को देखना चाहूँ। तांगसंग कहता है ठीक है मैं कुछ प्रिपरेशन कर लेता हूँ इसके लिए। ये सुनकर ये भी कहते हैं ठीक है, और ये निकल जाता है एक डेड बॉडी को सर्च करने के लिए। इधर तांगसंग मी गोंजी के पास आ जाता है जो कि मेडिटेट कर रही थी और ये इसे कहता है मैं Peacock demon king को रिवाइव करने वाला हूँ। ये सुनकर मी गोंजी भी कहती है वो मेरे फादर नहीं है, लेकिन अगर वो नहीं होते फिर मैं और मेरी मदर दोनों ही मारे जाती। ये पूछती है तुम ये कैसे करोगे? इस पर tang san कहता है मैं एक ह्यूमन बॉडी को यूज करने वाला हूँ। इस पर ये कहती है तो फिर तुम उन्हें एक ह्यूमन में बदलने वाले हो। इस पर tang san कहता है वैसे देखा जाए तो हाँ, और वैसे भी उनके जैसे पर्सन को वेस्ट नहीं करना चाहिए, वो काफी इंटेलिजेंट, अगर वो हमारे साइड में आ जाते हैं फिर हमें काफी बेनिफिट भी होगा, जबकि वो एक ह्यूमन बनने वाले हैं फिर उन्हें हमारे साइड में आना ही होगा। इससे पीकॉक क्लैन और ह्यूमन के बीच का रिलेशन भी काफी इंक्रीज करेगा। मी गोंजी कहती है तुम सच में फ्यूचर में इस वर्ल्ड को छोड़कर दूसरे वर्ल्ड में जाना चाहते हो। tang san कहता है तुम अभी ये रियलाइज नहीं कर रही हो, मगर जब तुम एक एम्परर बन जाओगे फिर तुम्हारा सभी मेमोरी भी आ जाएगा, उस टाइम पर तुम हमारे बच्चों को याद करने लगोगी। मी गोंजी, मगर क्या वो मुझे इस तरह से पसंद भी करेंगे? tang san कहता है don't worry, तुम्हें नहीं पता मगर जैसे जैसे तुम बड़ी होती जा रही तुम बिल्कुल ही सियावू की तरह ही दिख रही हो, जैसा कि तुम अपने पिछले लाइफ में दिखा करती थी, और साथ ही तुम्हारे सोल पे हाफ गॉड किंग का इम्प्रिंट भी है, तुम अपने पिछले लाइफ में हाफ गॉड किंग भी हुआ करती थी। मी गोंजी सोचती है व्हाइट टाइगर एम्परर के अकॉर्डिंग tang san काफी स्कीम, मगर मी गोंजी के सामने tang san ओपनली काफी थिंग्स के बारे में बात करता है और साथ ही काफी थिंग्स को भी शेयर करता है, और ये जानती है कि इसके बिना ये इस लेवल पे कभी भी नहीं आ सकती और ना ही अभी इस जगह पे भी आ सकती इसके हेल्प के बिना। tang san जानता है कि इसके लिए सबसे बिगेस्ट एनिमी ये यूनिवर्स, क्योंकि इस कारण से ही लास्ट टाइम मी गोंजी मारी गई थी और यहाँ पे रीइंकार्नेट हो गए। इसके लिए tang san ऑलरेडी प्रिपरेशन भी करना स्टार्ट कर चुका है, मगर अभी भी ये प्रिपरेशन काफी नहीं, इसके प्लान में ये वर्ल्ड भी शामिल है। यूनिवर्स के सामने गॉड भी ज्यादा कुछ खास नहीं कर पाते। tang san कहता है एक गुड न्यूज है कि व्हाइट टाइगर एम्परर हमारे साइड में ही है और इनके हेल्प से आगे का कल्टीवेशन हमारा काफी स्मूथ भी चलता जाएगा। अभी वो एक ह्यूमन के बॉडी को सर्च करने गए। इस टाइम पे ये दोनों बैठकर बातें कर रहे हैं और 2 घंटे के बाद व्हाइट टाइगर एम्परर भी आ जाते हैं। व्हाइट टाइगर एम्परर कहते हैं ठीक है मैं बॉडी को लेकर आ गया हूँ, इसका कोई भी रिलेटिव नहीं है, ये 2 घंटे पहले ही मरा है और मरने से पहले इसका इंटरनल ऑर्गन्स भी डैमेज नहीं। व्हाइट टाइगर एम्परर मी गोंजी की ओर और कहते हैं tang san एक बात के लिए तो सही है और मैं इसका रिस्पेक्ट भी करता हूँ कि ये पूरे ही फैमिली को लेकर चलने का बात करता है। पहले मैं अपनी बेटी का साथ छोड़ दिया था भी, मगर अब नहीं। इस वर्ल्ड में मेरे फैमिली में 2 ही लोग हैं, एक तुम और एक तुम्हारी मदर है। अपनी मदर को बोलना मुझसे आकर मिलने को, मैं अब गुस्सा भी नहीं करूँ। tang san इधर revival प्रोसेस के लिए तैयारी कर रहा है और साथ ही ये इनकी बातों को भी सुनता है। ये सोचता है इसे फ्यूचर में जाकर जिंगफेंग डीमन एम्परर से भी बात करना चाहिए, साथ ही इसे अपने टीम में और भी एम्परर को शामिल करना चाहिए, जैसे कि शॉर्ट सेंट डीमन एम्परर को भी। व्हाइट टाइगर डीमन एम्परर इधर मी गोंजी को कहते हैं tang san काफी टैलेंटेड है, उस दिन तुम्हें हेल्प करने के लिए थंडर ट्यूबलेशन को भी कॉल कर दिया था, पूरे एंसेस्टर कोड को इसने चैलेंज कर दिया था। इस जैसे पर्सन को तुम्हें छोड़ना नहीं चाहिए, देखना कि कहीं ये तुम्हारे हाथ से निकल ना जाए और किसी और लड़की के साथ में ये भाग ना जाए। मी गोंजी कहती है मैं भी देखती हूँ कि ये ऐसा कैसे करेगा। इधर tang san revival प्रोसेस को स्टार्ट कर देता है। ये अपने टाइम और स्पेस पावर को भी निकालता है। व्हाइट टाइगर एम्परर भी अब tang san को देखना स्टार्ट कर चुके हैं और ये देखती है कि tang san वही आर्टिफैक्ट का यूज करता है जो कि लास्ट टाइम इसने फाइट करने के लिए भी किया था। tang san अपने स्वान टियान गोंग का भी यूज करता है और इस ह्यूमन बॉडी को क्लीन करता है ताकि इसका जो भी डिजीज है वो चला जाए और बॉडी हेल्दी रहे। tang san का डिवाइन सेंसेस भी रिलीज होता है और ये अपने डिवाइन पावर ह्यूमन बॉडी को वॉश करता है। इस एक्शन से ये बॉडी भी काफी चेंजेस से गुजरता है। tang san अभी बॉडी रिफाइनिंग मेथड का यूज करता है जो कि इसने सोल कॉन्टिनेंट में भी सीखा था अपने पिछले लाइफ। tang san को 1 घंटे लग जाते हैं इस पूरे इस पूरे बॉडी को क्लीन करने। अब ये बॉडी भी बेस्ट कंडीशन में है। revival प्रोसेस को स्टार्ट करने व्हाइट टाइगर एम्परर भी इस प्रोसेस को देख रहे हैं। इधर तांग सांग ब्लड लाइन को यूज करता है, इसका लाइट व्हील इसके पीछे में अपीयर होता है। इधर व्हाइट टाइगर एम्परर भी फील करते हैं कि इस गोल्डन लाइट में प्रेशर काफी ज्यादा है और ये सोचते हैं तो ये है सी गॉड का पावर। इन्हें भी डिवाइन पावर में काफी लाइफ एनर्जी फील होता है। गोल्डन लाइट इस बॉडी में इंटर करता है और इस बॉडी से मर्ज होना भी स्टार्ट हो चुका है। तांगसंग के पास इसके माइंड में ऑलरेडी Peacock demon king का स्पिरिचुअल सेंसेस सील था और ये अपने माइंड से इस स्पिरिचुअल सेंसेस को निकाल कर इस बॉडी में डालना भी स्टार्ट कर चुका है। धीरे धीरे स्पिरिचुअल सेंसेस भी बॉडी के अंदर फास्ट एब्जॉर्ब होना भी स्टार्ट हो जाता है। इधर व्हाइट टाइगर एम्परर भी इस सीन को देख रहे हैं और ये सोचते हैं मुझे भी अब समझ में आ रहा है क्यों क्रिस्टल डीमन एम्परर ने इसे चूज किया है। इसका पावर और टैलेंट वर्ल्ड के ऊपर। तांगसंग अभी फुली सी गॉड के पावर को रिवाइव नहीं कर सका है, लेकिन गॉड लेवल पर जाने के बाद ये पहले से ज्यादा सी गॉड के पावर को यूज भी कर सकता है और इसका डिवाइन पावर भी फास्ट रिकवर होता है, खास करके ओशियन में। तांगसंग जानता है कि आगे जाकर इस यूनिवर्स के लॉ से फाइट भी करना होगा और यही टेस्ट इसका फाइनल टेस्ट भी होगा। इधर स्पिरिचुअल सेंसेस अच्छे से एब्जॉर्ब भी हो रहा है, ऑलमोस्ट ये हो ही चुका है। तांगसंग इसे देखकर कहता है Peacock demon king मेरी बातों को सुन पा रहे हैं यहाँ पे। ये कहने के बाद तांगसंग को कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलता। फिर तांगसंग अपना दिमाग चलाता है और फिर ये कहता है आपके जाने के बाद प्रिंसेस अब जिंगफेंग डीमन एम्परर के साथ में शादी करने वाली है। ये कहते ही अब ये बॉडी भी शेक करना स्टार्ट करता है और इस बॉडी में हाथ भी हिलता है। तुरंत ही अब इस बॉडी का आई भी ओपन हो जाता है। ये देखकर व्हाइट टाइगर एम्परर और साथ ही मी गोंजी ये दोनों भी सरप्राइज होते हैं और सोचते हैं इसने तो इसे जगाने के लिए इसे गुस्सा दिला दिया और ये जाग भी गया। इधर Peacock demon king है ये अभी भी हिल नहीं पा रहे हैं, मगर थोड़ी देर बाद ये अपने सर को हिलाते हैं और तांगसंग को देख और कहते हैं नहीं, वो किसी के साथ में शादी नहीं कर सकती है। तांगसंग स्माइल करता है और कहता है तो आप आ चुके हो, तो आप जाग चुके हो। मी गोंजी तुरंत इनके पास में आ जाती है। इसे देखकर ये कहते हैं मी गोंजी तुम यहाँ पे हो, मैं कहाँ पे हूँ, मैं तो मर गया था ना। तुरंत इन्हें फील होता है कि इनका बॉडी पहले जैसा नहीं रहा, ये अपने ब्लड पावर को यूज भी नहीं कर सकते। ये पूछते हैं चल क्या रहा है। व्हाइट टाइगर एम्परर कहते हैं तुम्हें रिवाइव किया गया है। ये सुनकर Peacock demon king भी इनकी ओर देखता है और कहता है your majesty आप भी यहाँ पे हो। ये कहते हैं अभी तुम रिवाइव हुए हो, पहले एक बार स्टेबल हो जाओ फिर मैं तुमसे भी हिसाब चुकता कर लूंगा। अपनी बेटी और अपनी पोती Peacock demon king को देखकर व्हाइट टाइगर एम्परर को याद आ जाता है कि इसने इनकी बेटी और पोती के साथ क्या किया था उस टाइम। Peacock demon king बैठकर मेडिटेट करना स्टार्ट कर देता है खुद को स्टेबल करने के लिए। इधर व्हाइट टाइगर एम्परर पूछते हैं इसका कंडीशन कैसा है। तांगसंग कहता है अभी अभी ये रिवाइव हुआ है, फिर एडजस्ट करने में टाइम तो लगेगा। व्हाइट टाइगर एम्परर को पता है कि फिनिक्स क्लाइन के पास निर्वाणा स्किल है जो कि काफी पावरफुल भी है, मगर फिर भी ये रिवाइव नहीं कर सकता है, ये ज्यादा से ज्यादा हील कर सकता है। इधर तांगसांग के इस revival प्रोसेस को देखकर ये भी इस टाइम पर सरप्राइज। हालांकि तांगसांग Peacock demon king को रिवाइव इसलिए भी कर सका है क्योंकि इसके पास इनका स्पिरिचुअल पावर काफी ज्यादा था और इसके पास में सील था। और ये बात Tang San white tiger emperor को भी एक्सप्लेन करता है। तांगसांग कहता है revival प्रोसेस काफी कॉम्प्लिकेटेड होता है, एक तो कल्टीवेशन इसमें कम हो जाता है और साथ ही कुछ लिमिटेशन भी है कि ये इस प्लेन को छोड़कर कभी भी जा नहीं सकता। व्हाइट टाइगर एम्परर कहते हैं फिर भी ये काफी अच्छा है, काफी लोगों को दोबारा चांस भी नहीं मिलता जीने के लिए, मगर इसे मिल सका है। व्हाइट टाइगर एम्परर पूछते हैं आगे तुम क्या करने वाले हो। इस पर तांगसांग कहता है फिलहाल मैं मी गोंजी के साथ में रहकर यहीं पे कल्टीवेट करने का सोच रहा हूँ और साथ ही Peacock demon king का भी हेल्प करूंगा इनके कल्टीवेशन। हालांकि व्हाइट टाइगर एम्परर इसे कहते हैं तुम्हें फिर भी केयरफुल रहने का जरूरत है। व्हाइट टाइगर एम्परर कहते हैं ठीक है, वैसे मैं तुमसे फाइट करना चाहूंगा, इससे मेरा कॉम्बैट एबिलिटी भी इंक्रीज करेगी और साथ ही मेरा कल्टीवेशन भी। तांगसंग कहता है ये गुड आइडिया है, मगर हम यहाँ पे नहीं कर सकते। ये कहते हैं don't worry, हम कल इस बारे में बात करेंगे, अभी रेस्ट करो। इधर मी गोंजी कहती है अगर तुम दोनों फाइट करने वाले हो फिर मैं भी देखना चाहती हूँ। व्हाइट टाइगर एम्परर कहते हैं तुम्हें डर है कि मैं तुम्हारे लवर को चोट पहुंचा दूंगा, don't worry. अब थोड़ी देर बाद Peacock demon king का आंख भी खुलता है और ये कहते हैं thank मुझे रिवाइव करने के लिए। तांगसंग इन्हें कहता है मैंने आपके स्पेशल सेंसेस को सील कर दिया था, उसका ही यूज करके मैंने आपको रिवाइव भी किया है। Peacock demon king जिस बॉडी में रिवाइव हुए हैं इसका नाम सियाओहे है, तो तांगसंग इन्हें इस नाम से भी बुलाता है। ये कहते हैं तो क्या मैं अब एक ह्यूमन बन चुका हूँ? तांगसंग कहता है हाँ, इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं था। ह्यूमन बॉडी के साथ में revival प्रोसेस में चांसेस भी काफी बढ़ जाता है सक्सेसफुल होने का, इसलिए भी मैंने इसे किया भी। तांगसंग कहता है ह्यूमन के पास ज्यादा टैलेंट नहीं है और ना ही ये पावरफुल भी होते हैं, मगर आपका डिवाइन सेंसेस इस बॉडी के साथ में मर्ज हो चुका है और आपका डिवाइन सेंसेस पावरफुल है, तो आप कल्टीवेट भी कर सकोगे। ये कहते हैं मैं अब ह्यूमन बन चुका हूँ, फिर मुझे अब ज्यादातर ह्यूमन के साथ में ही रहना चाहिए, मैं अब सिटी लॉर्ड भी नहीं रहा, लेकिन मेरा पीकॉक क्लैन हमेशा ही ह्यूमन के साथ में रहेगा। और ये मी गोंजी की ओर देखते हैं और कहते हैं तुम्हें तो अब तक पता चल ही गया होगा उस सीक्रेट के बारे में। और ये कहते हैं मैं जानता हूँ कि तुम मेरी बेटी नहीं हो, मगर फिर भी मैंने कभी भी तुम्हें और तुम्हारी मदर को चोट पहुंचाने का कभी भी नहीं सोचा था। कितना अच्छा होता कि अगर तुम रियल में मेरी बेटी होती। मी गोंजी इन्हें फिर भी अभी भी इन्हें डैडी कहकर बुलाती और कहती है आपने मुझे बड़ा किया है और काफी थिंग्स को भी सिखाया है, आप ही मेरे फादर हो, आप हमेशा ही मुझे सेव किया करते। पीकॉक क्लैन में जब मुझे कोई दूसरा बुली करता था फिर उस टाइम पे आप ही मुझे प्रोटेक्ट करते थे। Peacock demon king भी अब तांगसंग से पूछते हैं मेरे मरने के बाद क्या क्या हुआ था। इस पर तांगसंग इन्हें सब कुछ एक्सप्लेन कर देता है और कहता है आपके जाने के बाद सिटी लॉर्ड बनी और मैं भी गॉड लेवल पे आ चुका हूँ, इसने अपने ट्रायल को भी खत्म कर लिया है। तांगसंग कहता है ग्रेट डीमन किंग लेवल पे है। ये सुनकर ये भी कहते हैं इस तरह का फास्ट कल्टीवेशन टैलेंट तो अभी तक पियर भी नहीं हुआ है हिस्ट्री में, इसका टैलेंट सच में काफी अच्छा है। तांगसंग का पूरे एक्सप्लेनेशन को सुनने के बाद ये कहते हैं मैं उतना अच्छा नहीं टैलेंट में और विजडम में, तुम स्ट्रॉन्ग भी हो और साथ ही काफी तेज भी हो। और इसी के साथ ये पार्ट यहीं पे खत्म हो। तो दोस्तों इसके आगे का पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में देखें। इस पार्ट के लिए इतना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब ऐसे और भी anime explain के लिए। Thank you.